जय हिंद दोस्तों, आज हम बात करेंगे G-20 की, जिसे 20 के समूह के रूप में भी जाना जाता है। यह 20 वित्त मंत्रियों और सेंट्रल बैंक के गवर्नर का एक समूह है। G-20 विश्व के प्रमुख औद्योगिक और विकासशील देशों का एक समूह है, जिसका दुनिया की लगभग पचासी फीसदी अर्थव्यवस्था पर नियंत्रण है। इसमें अमेरिका और जर्मनी जैसे औद्योगिक देशों के साथ साथ चीन और भारत जैसी उभरती अर्थव्यवस्थाएं भी शामिल हैं। G-20 में विश्व की आर्थिक स्थिरता से संबंधित प्रमुख मुद्दों पर औद्योगिकृत और उभरते बाजार वाले देशों के बीच मुक्त रूप से विमर्श को प्रोत्साहन देने वाला एक अनौपचारिक मंच है। इसके द्वारा अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय ढांचे को मजबूत करने के साथ साथ राष्ट्रीय नीतियों जैसे व्यापार, स्वास्थ्य, जलवायु, वैश्विक समन्वय पर संवाद के लिए अवसर उपलब्ध कराए जाते हैं। G-20 विश्व भर में समृद्धि और विकास का समर्थन करता है और विश्व अर्थव्यवस्था के सामने आने वाली महत्वपूर्ण चुनौतियों से निपटने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। G-20 की स्थापना 1999 में एशियाई देशों में आई आर्थिक मंदी पर वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंकों के बीच अंतर्राष्ट्रीय सहयोग पर विचार विमर्श करने के लिए की गई थी, जिसकी शुरुआत 1999 में जर्मनी के बर्लिन सम्मेलन में हुई थी। सन 2008 में दुनिया ने भयानक मंदी का सामना किया था, जिसके बाद G-20 को हर देश के शीर्ष नेताओं के संगठन के रूप में तब्दील कर दिया गया था और इसके बाद यह तय किया गया था कि साल में एक बार G-20 राष्ट्रों के शीर्ष नेताओं की बैठक की जाएगी। G-20 के सदस्य देशों में शामिल हैं अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, कनाडा, चीन, France, Germany, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, रूस, saudi arab, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण कोरिया, तुर्की, इंग्लैंड, संयुक्त राज्य अमेरिका और संगठन के रूप में यूरोपीय संघ, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के महानिदेशक, विश्व बैंक के अध्यक्ष, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा एवं वित्तीय समिति के अध्यक्ष तथा IMF व विश्व बैंक विकास समिति के अध्यक्ष भी भाग लेते हैं। G-20 का उद्देश्य है विश्व की अर्थव्यवस्था में आने वाली चुनौतियों से निपटने के साथ वित्तीय आतंकवाद को प्रतिबंधित करने, वित्तीय मामलों में पारदर्शिता और सूचनाओं के विनियमन जैसे मुद्दों पर भी चर्चा की जाती है। G-20 सम्मेलनों के अंतर्गत हर साल एक अलग देश G-20 सम्मेलन की अध्यक्षता करता है और इस साल इसकी अध्यक्षता भारत के पास है। भारत के पास 1 दिसंबर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक G-20 की अध्यक्षता है और वर्तमान में इसके अध्यक्ष भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। भारत का G-20 अध्यक्षता का विषय वासुदेव कुटुंबकम अर्थात एक पृथ्वी, एक कुटुंब, एक भविष्य, जिसे महाउपनिषद के प्राचीन संस्कृत पाठ से लिया गया है। यह एक ऐसा विषय है जिसमें सभी प्रकार के जीवन मूल्यों, पशु पौधों और सूक्ष्म जीवों और पृथ्वी एवं व्यापक ब्रह्मांड में उनके परस्पर संबंधों की पुष्टि करता है।
G-20 2023 में भारत का लोगो राष्ट्रीय ध्वज के जीवित रंगों केसरिया, सफेद, हरे और नीले रंग से प्रेरित है। इसमें भारत के राष्ट्रीय पुष्प कमल को पृथ्वी ग्रह के साथ प्रस्तुत किया गया है, जो चुनौतियों के बीच विकास को दर्शाता है। G-20 का 2023 का सम्मेलन भारत की राजधानी दिल्ली के प्रगति मैदान में 9-10 सितंबर 2023 को आयोजित किया जाएगा। इस G-20 सम्मेलन में भारत के प्रमुख मुद्दे हैं हरित विकास, जलवायु, पर्यावरण के लिए जीवन शैली, त्वरित, समावेशी और लचीला विकास, सतत विकास में तेजी लाना, तकनीकी परिवर्तन और डिजिटल सार्वजनिक अवसंरचना, 21वीं सदी की बहुपक्षीय संस्थाएं और महिलाओं के नेतृत्व में विकास। इसके अलावा G-20 में दो समांतर ट्रैक शामिल हैं। पहला है फाइनेंस ट्रैक और दूसरा है शेरपा ट्रैक। वित्त मंत्री और केंद्रीय बैंक के गवर्नर वित्त ट्रैक का नेतृत्व करते हैं, जबकि शेरपा ट्रैक का नेतृत्व शेरपा करते हैं। शेरपा नाम हिमालय में कुली या गाइड की तरह काम करने वालों के लिए किया जाता है। ठीक इसी तरह शेरपा G-20 में अपने देश की तरफ से बातचीत करते हैं। भारत के 2023 के G-20 के शेरपा अमिताभ कांत हैं, जो G-20 के तीन देशों भारत, इंडोनेशिया और ब्राजील के साथ चर्चा का नेतृत्व करेंगे। इसके अलावा G-20 देशों का मुख्यालय मेक्सिको में स्थित है। जय हिंद।